Hello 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 hello, जय हिंद दोस्तों, नमस्कार। एक बार फिर से आप सभी का हार्दिक स्वागत है आपके अपने परिवार rojgar with Pramod YouTube channel पर। प्यारे साथियों, जैसा कि आप लोग जानते हैं कि हम लोग रेलवे के लिए साइंस का प्रैक्टिस कर रहे हैं, जो कि चैप्टर वाइज प्रैक्टिस हो रहा है। यहाँ पर आपको दिख रहा है टॉपिक वाइज पीवाईक्यू का प्रैक्टिस हम लोग यहाँ पर कर रहे हैं। और आज का जो हमारा वीडियो है, एक क्लास जो हम ले रहे हैं, आज तीसरा क्लास है। इसके पहले हम लोगों ने दो क्लास ले रखा है। आप लोग नहीं अगर देखे हैं तो एक बार ज़रूर देखिएगा दोस्तों। अगर आप रेलवे के किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, जैसे आरपीएफ कांस्टेबल हुआ, एसआई हुआ, एनटीपीसी, एएलपी टेक्नीशियन, साथ ही साथ दोस्तों अगर आप ग्रुप डी की भी तैयारी करते हैं तो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है साबित होने वाला है। तो प्यारे साथियों, हमने बताया है कि आप लोग आज कौन सा चैप्टर हम लोग करने वाले हैं। तो आज जीव विज्ञान में दोस्तों हम लोग जो चैप्टर स्टार्ट कर रहे हैं उस चैप्टर का नाम क्या है? ऊतक। क्या नाम है दोस्तों? तो आप लोगों का जवाब होगा ऊतक, जिनमें दोस्तों हम लोग बात करेंगे दो ऊतक के बारे में, एक जंतु ऊतक और एक दोस्तों यहाँ पर पादप ऊतक। ठीक है, तो आज हम जो इस वीडियो में पढ़ेंगे, प्रैक्टिस करेंगे, वह किस पर होगा? तो वह होगा जंतु ऊतक का क्वेश्चन। ठीक है, तो आप लोग हमारे साथ लास्ट तक बने रहिएगा। और अंतिम में दोस्तों हम आपको बताएंगे कि कल जो चैप वीडियो स्टार्ट होने वाला है वह किस चैप्टर से रिलेटेड क्वेश्चन होगा। क्लियर है? तो आप लोगों की तैयारी कैसे चल रही है? और दोस्तों देखिए, अगर आपको जब चैप्टर बता देते हैं तो आपके पास कोई भी किताब हो, बस आपको वही चैप्टर पढ़ के आना है। और यहाँ पर आपको क्या करना है दोस्तों, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन का प्रैक्टिस कर लेना है, आपका काम खत्म हो जाएगा। क्लियर है? चलते हैं, शुरुआत करते हैं। और हम लोग ज़रा यहाँ पर बात करेंगे, यहाँ पर किस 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 टॉपिक पर, जंतु ऊतक की टॉपिक पर। आप लोग तैयार हैं? आप सभी दोस्त तैयार हैं? बताइए। चलिए शुरुआत कर रहे हैं। पहला क्वेश्चन ले रहे हैं दोस्तों, पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर ले रहे हैं। चलिएगा, यहाँ पर क्वेश्चन क्या कह दिया है भैया, इसने कहा ऊतक क्या होता है। ऊतक प्यारे साथियों क्या होता है? अगर आप लोग पढ़ के आए हैं तो ऊतक चैप्टर जब आपके पढ़ के आएंगे आए होंगे, आप लोग समझ गए होंगे ऊतक क्या होता है, ऊतक की परिभाषा क्या होती है। ठीक है, जो ऊतक होता है दोस्तों वह मूल रूप से दिखने में और कार्य करने में एक समान ही होते हैं। उनका जो शेप होता है, आकृति होती है, वह समान होती है। उसका जो कार्य करने की जो कार्य जो करने में कार्य जो करते हैं वो भी क्या करते हैं, समान ही करते हैं।
ठीक है, तो ऊतक वे कोशिकाएं वे कोशिकाएं जो मूल रूप से मूल रूप से समान, दिखने में समान और कार्य करने में समान होती हैं, ऊतक कहलाती हैं। ठीक है, तो इसका उत्तर क्या हो जाएगा? Option number D. Option number D इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। क्लियर है? देखिए यह RRB ALP and technician नौ आठ दो हज़ार अट्ठारह शिफ्ट नंबर थर्ड का क्वेश्चन है। ठीक है, तो ऐसे क्वेश्चन आपके पेपर में भी पूछे जाएंगे इस बार भी। ठीक है दोस्तों, बस आपको क्या करना है, बस शिद्दत से दोस्तों थोड़ा समय लगेगा, आप लोग मेहनत से ईमानदारी से पूरा जो जितने भी हमने टॉपिक यहाँ पर साइंस का है सभी जितने प्रैक्टिस हम कराएंगे सभी को आप लोगों को क्या करने हैं, देखने हैं ध्यान से। उम्मीद करता हूँ कि ये चीज़ तो आप समझ गए होंगे। अब आइए हम बात कर लेते हैं दोस्तों, ये जो ऊतक होता है, जंतु ऊतक होता है, इनको कितने कैटेगरी में डिवाइड किया गया है। जंतु ऊतक को दोस्तों चार कैटेगरी में डिवाइड किया गया है। अब ये चार कैटेगरी कौन कौन से हैं इस बात को जान लेते हैं। जंतु ऊतक को दोस्तों चार कैटेगरी में डिवाइड किया गया है। कौन कौन से कैटेगरी हैं देखिए, पहला जो है कौन कौन सा ऊतक है तो याद रखिएगा उपकला ऊतक, उपकला ऊतक। ठीक है, दूसरा नंबर याद रखिएगा, दूसरा नंबर संयोजी ऊतक। ठीक है दोस्तों, संयोजी ऊतक। तीसरा जो ऊतक है उसको याद रखिएगा, उसको बोलते हैं पेशी ऊतक। ठीक है, पेशी ऊतक। और चौथा पॉइंट याद रखिएगा दोस्तों, चौथा पॉइंट का नाम याद रखिएगा तंत्रिका ऊतक, तंत्रिका ऊतक। क्या है, जो जंतु ऊतक है इसको चार कैटेगरी में डिवाइड किया गया, उपकला ऊतक, संयोजी ऊतक, पेशी ऊतक और तंत्रिका ऊतक। संयोजी ऊतक का उदाहरण क्या होता है, एक हड्डी होता है और एक क्या होता है दोस्तों, रक्त होता है। ठीक है, आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है कि बताइए रक्त क्या है, तो तरल संयोजी ऊतक है। रक्त क्या होता है, तरल होता है। तो रक्त कैसा ऊतक है, तरल संयोजी ऊतक है। संयोजी मतलब क्या होता है, कनेक्टिव, कनेक्ट करने वाला। ठीक है, तो हड्डी भी कनेक्ट होता है। ठीक है, इसलिए इसको संयोजी ऊतक बोलते हैं। इस बात को आप लोग याद रखिएगा। अगले क्वेश्चन की ओर हम लोग चलते हैं, प्रश्न नंबर यहाँ पर इक्यावन। अच्छा दोस्तों, आप लोगों के सामने जो क्वेश्चन स्टार्ट हुआ ये पचास नंबर से स्टार्ट हुआ है, क्योंकि हमने इसके पहले जो वीडियो हम हम बनाए थे, जो क्लास हम लोग लिए थे दूसरा नंबर, वहाँ पर हम लोग उनचास क्वेश्चन कवर कर चुके थे। तो ऐसे ही स्टार्ट होगा, उनचास के बाद पचास से स्टार्ट हुआ है। ठीक है, आइए इक्यावन नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर इस प्रकार से दिया गया है। ये भी देखिए, ये भी RRB group D दो सत्ताईस ग्यारह दो हज़ार अठारह के शिफ्ट का यह क्वेश्चन है, ठीक है। ये भी दोस्तों ऐसे क्वेश्चन पूछे गए हैं रेलवे के एग्जाम में, तो रेलवे के हालांकि सभी क्वेश्चन रेलवे में ही पूछे गए हैं, ठीक है। अब देखिए इसमें क्या कहा गया है, उन कोशिकाओं के समूह को जिनकी उत्पत्ति और संरचना समान होती है, जो एक विशेष कार्य करने के लिए विशेषज्ञता प्राप्त होते हैं। उदाहरण के लिए बात करते हैं, शरीर में मांसपेशियों की कोशिकाएं उन मांसपेशियों को बनाती हैं जो शरीर की गति से संबंधित है, को क्या कहा जाता है, उसको क्या कहा जाता है प्यारे साथियों, क्या कहते हैं उसको? तो उसको क्या कहते हैं दोस्तों, ऊतक कहते हैं, ठीक है भाई। समान उनकी जो उत्पत्ति है, संरचना समान होती है, ऊतक ऊतक क्या ही तो होता है, ठीक है, ऊतक का ही होता है समान। तो इसका उत्तर क्या हो जाएगा दोस्तों, ऊतक। ऑप्शन नंबर यहाँ पर देखिए थोड़ा सा ए के बाद सी आ गया है ना, ये बी वाले पर था दोस्तों, थोड़ा सा मिस्टेक हो गया टाइपिंग के दौरान, कोई दिक्कत की बात नहीं है। इसका आंसर क्या है, ऊतक है, ठीक है। ऊतक इस प्रश्न का बिल्कुल सही उत्तर है। अच्छा दोस्तों, आप लोग जरा बताइएगा ऊतक का अध्ययन क्या कहलाता है, ऊतक का अध्ययन क्या कहलाता है? एकदम चेला आराम आराम से पढ़ना है, एकदम आराम आराम से पढ़ना, कोनो धांधली नहीं है, तेजी नहीं है। ऊतक का अध्ययन क्या कहलाता है, आप लोग कमेंट में जल्दी से टाइप करिए। ऊतक का अध्ययन क्या कहलाता है, ऊतक का अध्ययन क्या कहलाता है प्यारे साथियों बताइए। ऊतक के अध्ययन को क्या कहते हैं? तो आप लोग जानते हैं ऊतक के अध्ययन को हिस्टोलॉजी कहा जाता है। क्या कहते हैं दोस्तों? हिस्टोलॉजी, हिस्टोलॉजी कहा जाता है। एकदम चेला आराम आराम से, ठीक है, हिस्टोलॉजी कहा जाता है। या कहीं कहीं आपको हिस्टोलॉजी न देकर दोस्तों ऊतक विज्ञान मिल जाएगा, या फिर कहीं कहीं आपको औतिकी मिल जाएगा। तो बस ये तीनों नाम एक ही हैं। ऊतक के अध्ययन को क्या कहते हैं? हिस्टोलॉजी कहते हैं, औतिकी कहते हैं या ऊतक विज्ञान कहते हैं। इस बात में कोई दिक्कत नहीं है, याद रखिएगा। आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। प्रश्न नंबर यहाँ पर आ गया है बावन। प्रश्न नंबर बावन आपके स्क्रीन पर आ गया है। एक बार सभी लोग बताएंगे इस प्रश्न का उत्तर क्या होने वाला है। जल्दी से सभी प्यारे साथी कमेंट करके कमेंट करेंगे इस प्रश्न का उत्तर क्या होगा। रक्त और हड्डियां के उदाहरण हैं, रक्त और हड्डी उदाहरण है किस ऊतक के? संयोजी ऊतक के, एपिथेलियम ऊतक के, मेरिस्टेमेटिक ऊतक के या तंत्रिका ऊतक के। जो हड्डी है प्यारे साथियों और रक्त, ये दोनों ही दोनों ये संयोजी ऊतक होते हैं। संयोजी ऊतक के उदाहरण है। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? ए। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर है। रक्त और हड्डी किस प्रकार के ऊतक हैं? तो आपका जवाब होगा सर रक्त और हड्डी एक संयोजी ऊतक हैं।
जिसमें रक्त की बात करते हैं तो रक्त एक संयोजी ऊतक है। रक्त क्या है? संयोजी ऊतक है दोस्तों। लेकिन रक्त जो है प्यारे साथियों तरल होता है, तरल होता है रक्त, इसलिए रक्त किस प्रकार का ऊतक है? एक तरल संयोजी ऊतक है। हड्डी ठोस होता है तो ठोस तो नहीं पूछा जाता है, पूछा जाता है कि कौन रक्त क्या है, तो एक तरल संयोजी ऊतक है। संयोजी ऊतक है लेकिन उसके अंदर पहुंचेंगे तो रक्त कैसा होता है? तरल होता है, तो तरल संयोजी ऊतक है। क्लियर है? अब रक्त की बात आ ही गया है तो रक्त पर कुछ हम बात कर लेते हैं दोस्तों। रक्त का पीएच मान क्या होता है, जल्दी से आप लोग कमेंट करेंगे। रक्त का पीएच मान क्या होता है, जल्दी से प्यारे दोस्त आप सभी लोग कमेंट करके बताएंगे। जल्दी से बताइएगा रक्त का पीएच मान क्या होता है। आप सभी दोस्तों का जवाब हो जाएगा सर रक्त का पीएच मान होता है सात दशमलव चार। कितना होता है दोस्तों? सात दशमलव चार रक्त का पीएच मान होता है। अब यही दोस्तों आप लोग जरा जल्दी से बता दीजिए हमें कि जो रक्त होता है, रक्त का रंग लाल क्यों होता है? रक्त का रंग, रक्त का जो रंग होता है चेला जी, वह लाल क्यों होता है? खून लाल क्यों होता है? तो आपका जवाब होगा हीमोग्लोबिन के कारण। हीमोग्लोबिन के कारण रक्त का रंग कैसा होता है? तो लाल होता है। यह एक लौह पदार्थ होता है रक्त में। क्लियर है? उम्मीद करता हूं कि आपको समझ में आया होगा। इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? संयोजी ऊतक, ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, देखिए ये भी क्वेश्चन पूछे गए हैं, ग्रुप डी के ही क्वेश्चन है दोस्तों। परेशान मत होइएगा कि ऐसे हम लोग क्वेश्चन कर रहे हैं, पेपर में आएगा कि नहीं आएगा। प्यारे दोस्तों ऐसे ही क्वेश्चन पूछे जाते हैं आपके पेपर में। ठीक है, ये हमने नहीं लिखा है, ये प्रीवियस ईयर का देख लीजिएगा, सेम टू सेम क्वेश्चन यहीं पर मिल जाएगा। अगले क्वेश्चन की ओर हम लोग चल रहे हैं, प्रश्न नंबर तिरपन। दोस्तों प्रश्न नंबर तिरपन आपके सामने है, रक्त डॉट डॉट प्रकार के ऊतक का उदाहरण है। रक्त किस प्रकार का ऊतक है? देखिए क्वेश्चन वही है, तरीका अलग है पूछने का। रक्त कैसा उदाहरण है, किसका उदाहरण है? आपका जवाब होगा संयोजी ऊतक का उदाहरण है, ऑप्शन नंबर बी। रक्त कैसा ऊतक है? तो यह एक संयोजी ऊतक है, तरल संयोजी ऊतक है प्यारे दोस्तों। क्लियर है? चलिएगा अगला प्रश्न देख लीजिए सभी लोग। अगला प्रश्न सभी प्यारे दोस्त देखेंगे। अगला प्रश्न है यहाँ पर क्या है, रक्त क्या है? देखिए रक्त क्या है, रक्त क्या है दोस्तों, रक्त के बारे में फिर पूछ दिया। रक्त क्या होता है आप लोग बताइए, रक्त क्या है? रक्त दोस्तों क्या है, क्या है? रक्त क्या है? एक संयोजी ऊतक है, एक संयोजी ऊतक है। रक्त क्या है? तो एक संयोजी ऊतक है, option number C is the right answer.
रक्त किस प्रकार का ऊतक है प्यारे साथियों? आपका जवाब होगा सर रक्त एक संयोजी ऊतक है। कोई दिक्कत, कोई परेशानी, कोई परेशानी नहीं होगा। क्लियर है? एक बार दोस्तों आप लोग बता दीजिए, अगर आ, कितने बच्चे ऐसे हैं जो लोग हमने जब बताया टॉपिक का नाम लिया तो आप लोग पढ़ कर आए हैं, जल्दी से बताइए कितने ऐसे कैंडिडेट हैं रेलवे के जो तैयारी कर रहे हैं जो उसको पढ़ कर आए हैं टॉपिक को। जल्दी से आप लोग कमेंट कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए, कितने ऐसे कैंडिडेट हैं जो रेलवे का जो तैयारी कर रहे हैं, हमने जब टॉपिक बताया था तो आप लोगों ने, सभी लोगों ने पढ़ कर आया है। कितने ऐसे बच्चे हैं जल्दी से आप लोग टाइप कर दीजिए कमेंट बॉक्स में। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए। अगला प्रश्न यहाँ पर आपके सामने इस प्रकार से दे रखा है। देखिए क्या कहा गया है, इसमें कहा गया है कि मुंह की परत से बनी होती है। जो मुंह होती है दोस्तों वह किसी प्रकार के ऊतक से बनी होती है। तो मुंह किस प्रकार के ऊतक से बनी होती है प्यारे दोस्तों जल्दी से बताएंगे, मुंह जो होता है वह किस प्रकार के ऊतक से बना होता है, बताइए प्यारे साथियों। जो मुंह होता है मेरे मित्रों वह पपड़ीदार उपकला ऊतक से बनी होती है, पपड़ीदार उपकला ऊतक से निर्मित होती है। आपका जवाब हो जाएगा sir option number C. Option number C is the right answer. कोई दिक्कत कोई परेशानी नहीं है प्यारे दोस्तों। जब आप पढ़कर आएंगे टॉपिक को तो बहुत बढ़िया से आपको समझ में आएगा, ठीक है। चलिए ये भी देखिए ग्रुप डी का ही क्वेश्चन है। आगे बढ़िए, अगला क्वेश्चन देखिए। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर यहाँ पर ले रहे हैं। चलिए बताइए, हमारे शरीर में कई अंग हैं, हमारे शरीर में बहुत सारे अंग हैं, ये तो बात सही है। निम्नलिखित में से कौन सा अंग सबसे बड़ा है? सबसे बड़ा अंग कौन सा है प्यारे साथियों? सबसे बड़ा अंग बताइए, आपके शरीर में सबसे बड़ा अंग क्या है? आपके शरीर में चेला जी सबसे बड़ा अंग क्या है? पेट, गर्दन, त्वचा या फिर दिमाग? बताइए। इन चारों विकल्पों में से आप लोग बताएंगे कि इन चारों विकल्पों में से आप लोग बताएंगे कि आपका आंसर क्या है। बताइए सबसे बड़ा यहाँ पर अंग क्या होता है? तो याद रखिएगा दोस्तों, सबसे बड़ा जो अंग होता है वह त्वचा होता है। क्या होता है दोस्तों? त्वचा। क्लियर है? सबसे बड़ा अंग क्या है? तो आपका जवाब होगा सर त्वचा। त्वचा सबसे बड़ी अंग होती है। आपके पूरे शरीर पर क्या फैला हुआ है? ऊपर से देखिए त्वचा हुआ, त्वचा है, ठीक है। तो त्वचा एक अंग है और ये पूरे शरीर पर है, इसलिए सबसे बड़ा अंग क्या होता है? त्वचा होता है। क्या होता है दोस्तों? त्वचा सबसे बड़ा अंग होता है, इस बात को आप लोग याद रखेंगे।
चलिए अच्छा, अंग की बात करते हैं तो त्वचा हो गया। अब आप लोग जरा बताइए सबसे बड़ी ग्रंथि क्या होती है? सबसे बड़ी प्यारे साथियों ग्रंथि क्या होती है? सबसे बड़ी ग्रंथि क्या है? सबसे बड़ी ग्रंथि क्या है बताइए। सभी लोग कमेंट में आप लोग आंसर बताएंगे कि सबसे बड़ी ग्रंथि क्या है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन। त्वचा के नीचे और आंतरिक अंगों के बीच ऊतक बनता है। देखिए जो त्वचा आपके ऊपर त्वचा है, त्वचा के जस्ट नीचे, ठीक है, और आंतरिक जो अंग है उनके बीच में ऊतक बनता है, ऊतक बनता है, ठीक है। तो कौन सा ऊतक बनता है? तो उसका नाम बोलते हैं दोस्तों वसामय ऊतक। वसामय ऊतक यानी ऑप्शन नंबर यहाँ पर B is the right answer, वसामय ऊतक होता है। प्यारे साथियों आपके त्वचा के जस्ट नीचे एक वसा होती है, वसा की एक बहुत बड़ी पतली सी लेयर होती है, फैली होती है, उसी को एडिपोज बोलते हैं या उसी को वसामय ऊतक बोलते हैं। अब आप कहेंगे सर ये काहे, ये वसा काहे होता है? तो देखिए काहे होता है। जैसे मान के चलिए दोस्तों वसा बहुत इंपॉर्टेंट होता है। जैसे आप कहीं आप नहाते हैं, जब आप जब नहाइएगा आपके शरीर में बहुत सारे लाखों करोड़ों छिद्र हैं, ये तो आप जानते हैं। आपके शरीर में लाखों करोड़ों छिद्र है, ये आप जानते हैं। लेकिन प्यारे साथियों जब आप नहाते हैं तो नहाते हैं तो पानी आपके शरीर के अंदर जाता है उस छिद्र के रास्ते, बताइए क्या जाता है? नहीं जाता है। तो वह क्यों नहीं जाता है? क्योंकि वसा का जो लेयर होता है वह जाने से रोकता है। यानी पानी को अवशोषित, शरीर में अवशोषित करने से रोकने का काम कौन करता है? तो आपका जवाब क्या होगा? वसामय ऊतक, वसा फैट होता है प्यारे साथियों। ठीक है, कोई दिक्कत बताइए, कोई दिक्कत हो तो आप लोग हमें बता सकते हैं। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन देखिए, प्रश्न नंबर अंठावन। प्रश्न नंबर अंठावन है, मनुष्यों में एक संयोजी ऊतक के उदाहरण को पहचानिए। मनुष्य में एक संयोजी ऊतक पाया जाता है। अब उदाहरण में दिया गया है, उसी को आपको क्या करने हैं तो पहचानना है। ठीक है भाई, उसी को क्या करना है दोस्तों, आपको पहचानना है। अच्छा, यहाँ पर थोड़ा सा मिस्टेक हो गया है, यहाँ पर ऑप्शन जो है गलत हो गया है, टाइपिंग नहीं हो पाया है, इसको ज़रा आप लोग सुधार कर लेंगे। यहाँ पर है हड्डी, यहाँ पर क्या है हड्डी, ऑप्शन नंबर सी क्या है हड्डी। तो यहाँ पर आपसे पूछा गया है संयोजी ऊतक का उदाहरण है। देखिए मांसपेशियां संयोजी ऊतक नहीं है, कोशिका नहीं है, रेशे फाइबर जिसको बोलते हैं ये भी नहीं है, लेकिन हड्डी क्या है दोस्तों, एक संयोजी ऊतक है। तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा, हड्डी। सही उत्तर क्या हो जाएगा दोस्तों, हड्डी।
सही सही इसका आंसर क्या होगा? हड्डी। प्यारे दोस्तों हड्डी जो होता है बहुत मजबूत होती है। अब हड्डी हड्डी जो होता है उसमें किसका बना होता है? हड्डी किसका बना होता है प्यारे साथियों, आप लोग कमेंट करके बताएंगे। हड्डी किसका बना होता है आप लोग कमेंट करके बताइएगा। आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन लेते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा एक संयोजी ऊतक है? प्यारे साथियों संयोजी ऊतक की बात आया है, बस दो ही आप जानते हैं, हड्डी है और रक्त है। ठीक है, हड्डी और रक्त, ये दोनों क्या है? संयोजी ऊतक हैं। संयोजी ऊतक, अब इनमें से दो जो मिल जाएगा वही आंसर है। तो देखिए इसमें क्या मिल रहा है? हड्डी मिल रहा है, तो हड्डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, हड्डी क्या है? एक संयोजी ऊतक है। रक्त क्या है? एक भी, ये भी क्या है? तरल संयोजी ऊतक है। ठीक, अगला क्वेश्चन देखिए। अगला प्रश्न यहाँ पर है, हमारे शरीर की हड्डियों में कौन से ऊतक पाए जाते हैं? जो शरीर होता है प्यारे साथियों उसमें कौन सा ऊतक पाया जाता है? पैरेन्काइमा, ये पादप ऊतक होते हैं, अस्थायी ऊतक पादप ऊतक होते हैं, अधिचर्मिक एपी एपिडर्मिक ये तो नहीं है। तो हड्डी में कौन सा ऊतक पाया जाता है? तो हड्डी में दोस्तों संयोजी ऊतक पाया जाता है। कौन सा ऊतक? संयोजी ऊतक। हड्डी में कौन सा ऊतक पाया जाता है? तो हड्डी में प्यारे मित्रों संयोजी ऊतक यहाँ पर पाया जाता है। ठीक है भाई, हड्डी में क्या पाया जाता है? तो हड्डी में संयोजी ऊतक यहाँ पर पाया जाता है। कोई दिक्कत कोई परेशानी नहीं होगा। उम्मीद करता हूँ कि आप सभी को समझ में आए होंगे। चलिए आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। प्रश्न नंबर इकसठ आपके स्क्रीन बोर्ड पर दिख रहा है दोस्तों, आप लोग बताइए इसका उत्तर क्या होगा। आप लोग बताइए इसका उत्तर क्या होगा। देखिए क्या बोला गया है, निम्नलिखित में से क्या एक पशु ऊतक नहीं है? कौन सा ऊतक है जो पशु ऊतक नहीं है? पेशी ऊतक ये तो है, संयोजी ऊतक ये भी है, उपकला ऊतक ये भी है, तंत्रिका ऊतक ये भी है। क्या पूछा है दोस्तों? निम्नलिखित में से कौन सा एक पशु ऊतक नहीं है? पशु ऊतक इसमें से कौन सा नहीं है? पशु ऊतक कौन सा नहीं है? तो दोस्तों चारों विकल्प ही पशु ऊतक हैं। ये चारों विकल्प क्या हैं? पशु ऊतक ये तो हैं। अब कौन सा नहीं है ऑप्शन में नहीं दिया गया है। तो दोस्तों ये जो क्वेश्चन है ऐसे ही पेपर में भी दिया गया था, इसका ससुरा आंसर नहीं मिला। और जब आंसर नहीं मिलेगा तो आपको एक नंबर दिया जाएगा। ठीक है, एक नंबर दिया जाएगा या तो इसको नील कर, इस क्वेश्चन को नील कर दिया जाएगा। तो घबराइएगा नहीं, ठीक है। अगर आंसर नहीं है तो वह सबके लिए बराबर है, सबको नंबर मिलेगा। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न है, ऊतक हमारे मुंह की आंतरिक स्तर को बनाता है। कौन सा ऊतक है जो हमारे, जो क्या करता है दोस्तों? कौन सा ऊतक है जो हमारे मुंह की आंतरिक स्तर को बनाने का काम करता है? बताइए, आंतरिक स्तर को बनाने का काम कौन करता है दोस्तों? वह करता है कौन? तो ये करता है सरल स्क्वैमस एपिथेलियम। कौन सा? मुंह की जो आंतरिक दीवार है, आंतरिक भाग है, उसको कौन सा ऊतक बनाता है? तो सरल स्क्वैमस एपिथेलियम ऊतक बनाता है। क्लियर है? अगला क्वेश्चन, स्ट्रेटिफाइड स्क्वैमस एपिथेलियम किसमें मौजूद होते हैं? बताइए, किसमें मौजूद होते हैं? बताइए दोस्तों, किसमें मौजूद होते हैं? तो ये मौजूद होते हैं प्यारे साथियों किसमें? तो ये मौजूद होते हैं दो, दोस्तों त्वचा में। किसमें होते हैं? त्वचा में होते हैं। त्वचा is the right answer, option number D. त्वचा इसका बिल्कुल सही उत्तर है। त्वचा ही क्या है? एक सबसे बड़ा क्या है? अंग है। शरीर की सबसे बड़ी अंग क्या है? त्वचा होती है। क्लियर है? अगला क्वेश्चन, डॉट डॉट ऊतक में मैट्रिक्स होते हैं और कोशिकाएं मैट्रिक्स में सन्निहित होती हैं। बताइए कौन सी कोशिकाएं मैट्रिक्स होती हैं? तो संयोजी ऊतक की बात करें दोस्तों, संयोजी ऊतक में मैट्रिक्स होती हैं और कोशिकाएं मैट्रिक्स में सम्मिलित होती हैं। इसका उत्तर क्या हो जाएगा? संयोजी ऊतक। संयोजी ऊतक। क्लियर है? संयोजी इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्लियर है? अगला प्रश्न, एक संयोजी ऊतक है। अब संयोजी ऊतक आपसे पूछा गया है तो हड्डी और रक्त ये दोनों संयोजी ऊतक हैं, जो भी इसमें मिलेगा वही इसका उत्तर सही है। तो इसमें रक्त है दोस्तों, रक्त क्या है? एक संयोजी ऊतक है। बाकी ये कोलेनकाइमा हुआ, स्क्लेरेनकाइमा हुआ, पैरेनकाइमा हुआ, ये तीन के तीनों पादप को ऊतक होते हैं। ठीक है, ये तीनों क्या होते हैं दोस्तों? पादप ऊतक होते हैं। तो इसका उत्तर क्या होगा? संयोजी ऊतक का उदाहरण क्या होता है? रक्त और हड्डी। अगला प्रश्न देखिए, पेशी ऊतक कितने प्रकार के होते हैं? पेशी ऊतक दोस्तों कितने प्रकार के होते हैं? तो दोस्तों पेशी ऊतक कितने प्रकार के होते हैं? याद रखिएगा, पेशी ऊतक प्यारे साथियों तीन प्रकार के होते हैं। पेशी ऊतक कितने प्रकार के होते हैं? तीन प्रकार के। अब कौन कौन से होते हैं इसको भी आप लोग नोट कर लीजिए। पहला नंबर नोट करिए, पहला नंबर क्या है? रेखित पेशी। कौन सा पेशी? रेखित पेशी।
दूसरा इसमें नोट करिएगा, दूसरा क्या होता है दोस्तों? अरेखित पेशी, अरेखित। और तीसरा क्या है दोस्तों? तो तीसरा याद रखिएगा हृदय पेशी। ठीक है, यानी ऊतक पेशी कितने प्रकार के होते, पेशी ऊतक कितने प्रकार के होते हैं? तो ये होते हैं तीन प्रकार के। एक कौन कौन से हैं? रेखित पेशी, अरेखित पेशी और हृदय पेशी। क्लियर है? इसका आंसर क्या हो जाएगा? तीन, ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न है आपके स्क्रीन पर, बताइए मानव शरीर की त्वचा का सबसे बाह्य परत क्या कहलाती है? मनुष्य के शरीर का जो सबसे बाहरी परत होती है दोस्तों, उसको क्या कहते हैं? बताइए उसको क्या कहते हैं? उसको एपिडर्मिस कहते हैं। क्या कहते हैं दोस्तों? एपिडर्मिस कहते हैं। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। एपिडर्मिस बोलते हैं जो शरीर के सबसे बाहर, त्वचा की सबसे बाहर जो होता है उसको क्या कहते हैं? तो एपिडर्मिस कहते हैं। ठीक है, अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा हिस्सा मानव त्वचा का सबसे भारी हिस्सा होता है? सबसे भारी हिस्सा कौन सा होता है? सबसे भारी हिस्सा कौन सा होता है मानव शरीर की त्वचा का? ठीक है, बताइए। एपिडर्मिस होता है प्यारे साथियों, क्योंकि एपिडर्मिस जो होता है वह कहाँ पाया जाता है? तो त्वचा पर पाया जाता है। ये सबसे बड़ी जो है भाग होता है, ठीक है, त्वचा का। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से संयोजी ऊतक नहीं है। अब बताना इसमें कौन सी संयोजी ऊतक नहीं है, बताइए कौन सा इसमें संयोजी ऊतक का उदाहरण नहीं है। देखिए रक्त भी संयोजी ऊतक है और यहाँ पर क्या है, अस्थि भी क्या, अस्थि भी संयोजी ऊतक है, उपास्थि भी है संयोजी ऊतक है। लेकिन यहीं पर दोस्तों ये जो तंत्रिका कोशिका है यह संयोजी ऊतक नहीं है, यही इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न है, प्रश्न नंबर सत्तर, स्क्वैमस एपिथेलियम ऊतक फेफड़ों के अल, अल्वेली और जानवरों के अन्य हिस्सों में पाया जाता है जहां संकुचन और विश्राम होता है। बताइए वहाँ पर जो पाया वो कैसा होता है दोस्तों? अस्थायी होता है। कैसा होता है? अस्थायी होता है, ऑप्शन नंबर ए।
क्लियर है भाई? आप लोग बताते रहें कि आप लोगों को सही से समझ में आ रहा है, याद हो रहा है नहीं हो रहा है। चलिए अगला प्रश्न आपके सामने यहाँ पर दिया गया है दोस्तों, किस प्रकार की कोशिका में त्वचा किस प्रकार की कोशिका से त्वचा बनती है? किस प्रकार की कोशिका से दोस्तों त्वचा का निर्माण होता है? तो अधिचर्म कोशिका से बनता है दोस्तों, अधिचर्म, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए अधिचर्म। चलिए अगला प्रश्न, डैश ऊतक के प्रकार ग्रंथियां बनाती हैं। किस प्रकार का ऊतक जो है ग्रंथि का निर्माण करता है? ग्रंथि का निर्माण करने का काम कौन करता है दोस्तों? तो एपिथेलियम ऊतक करता है। एपिथेलियम इसका सही उत्तर हो जाएगा। क्लियर है? एपिथेलियम इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, जब कोशिकाओं में ब्रिक को यांत्रिक समर्थन प्रदान करने के लिए एपिथेलियम इसकी आंतरिक परत निर्मित करती है, किसकी आंतरिक परत निर्मित करती है दोस्तों बताइए, आप लोग भी बताइए। आयत फल की यानी क्यूबॉइड, क्यूबॉइड इसका राइट आंसर हो जाएगा, आयत फल की। क्लियर है? अगला प्रश्न देखिए, अगला क्वेश्चन आपके सामने यहाँ पर है दोस्तों। कहा गया है इसमें, इस प्रश्न में कहा गया है कि डैश ऊतक के प्रकार इंडिया बना ग्रंथियां बनाती हैं। ऊतक के प्रकार ग्रंथियां बनाती हैं, यानी किस ऊतक का कौन सा प्रकार है जो ग्रंथि का निर्माण करता है? ग्रंथि का निर्माण करने का काम कौन सा ऊतक करता है दोस्तों? एपिथेलियम। कौन सा ऊतक? तो एपिथेलियम, ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, अगला प्रश्न देखिए, हिस्टामिन स्रावक कोशिका में पाया जाता है। हिस्टामिन स्रावक कोशिका में पाया जाता है। हिस्टामिन स्रावक जो होता है प्यारे साथियों, कोशिका में पाई जाती है। किस कोशिका में पाई जाती है? तो दोस्तों याद रखिएगा, यह संयोजी ऊतकों में पाया जाता है। संयोजी ऊतक इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला है, अवकाशोतक के बीच एक पूरक ऊतक का काम करता है। कौन सा, कौन काम करता है दोस्तों? त्वचा और मांसपेशियां। कौन कौन? त्वचा और मांसपेशियां। ठीक है, अगला है, निम्न में लाल संवहनी संयोजी ऊतक है। लाल संवहनी संयोजी ऊतक किसमें से किसका होता है बताइए? तो रुधिर इसका राइट आंसर है, यानी रक्त इसका सही उत्तर हो जाएगा।
अगला प्रश्न है, डैश डैश ऊतक ग्रंथियों का निर्माण करते हैं। डॉट डॉट ऊतक ग्रंथियों का निर्माण कौन करते हैं? तो वाहिकाएं करती हैं दोस्तों, ऑप्शन नंबर बी इसका सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। हम लोग ये इतना क्वेश्चन किए हैं, कुल इसमें उनतीस प्रश्न है दोस्तों, उनतीस प्रश्न पर हम लोग डिस्कस किए हैं। अब कल कौन सा चैप्टर स्टार्ट होगा? कल भी दोस्तों हम ऊतक ही पढ़ेंगे, लेकिन उस समय कल जब पढ़ेंगे हम लोग तो पादप ऊतक पढ़ेंगे। ठीक है, पादप ऊतक आप पढ़ के आइएगा, वहीं से इसका प्रैक्टिस किया जाएगा। आई होप आपको अच्छा लगा होगा, समझ में आया होगा। और अगर आप दोस्तों हमारे साथ जुड़ना चाहते हैं तो ज़रूर आप चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करिए। ठीक है, तो आज के लिए इतना ही रखते हैं। जय हिंद, जय भारत।